नमस्कार, आज 31 अगस्त को दक्षणी उडिशा और आंदर प्रदेश से लगने वाले बंगाल की खाड़ी में एक डिप्रेशन सिस्टम बना हुआ है इसके अगले 24 गंटों में उत्तर पस्चिम दिशा की और यानि की दक्षणी उडिशा और अंदर प्रदेश की और आगे बढ़ने के सिंबावना है इसके असर से पिछले 24 गंटों में पूरवी राजस्थान के कुछ भागों में मध्यम दर्जे की बारिश तो कहीं कहीं भारी बारिश रिकोर्ट हुई है पिछले 24 गंटों में 2 सा जिले के रहूवास में 101 मम बारीस होई है वहीं जाला बार में भी कहीं भारी बारीस रिपयर्ट की गई है इस डिप्रेशन सिस्टम के असर से पूरवी राजस्थान में अगले 24 गंटों में कई स्थानों पर बारिश की गतिविदियों में बढ़ातरी होगी आज भी कोटा उदेपूर जैपूर और रजने संभाग की कुछ भागों में दुपरबाद मेक गरजन के साथ हलकी मद्यम बारिश होने जबकी तेंटें बारिबारिश की संभावना है पूरवी रजस्थान में एक सिस्टमबर से बारिश की गतिविदियों में और बढ़ातरी होने जबावना है रजस्थान के कई इलाखों में मद्यम तो कहिए भारिबारिश की दौर है और कम से कम अगले एक सब्टा तक जारी रेने की संभावना है खासकर इस सिस्टम का असर दक्षिनी और दक्षिन पूर्वी राजस्थान के अनेक वागों में रहेगा पस्चमी राजस्थान के जोद्पूर विकानेर संभाग के कुछ वागों में अगले दो-तीन दिन हल्की मद्यम बारिसोने के संभावना है का अगारि दौर भर्ष है है इसके लावा मेक दर्जन अकासिय बिजली की भी संभावना बारिस के दौरान बनी रहे गी बात करेंदे इस मांसून सिजन में बारिस की तो अब जर्ज एस सिजन में एक जुन से आज 770 for रिस एक्षिर ही इस सिजन में अğगस्त के माव में 345M मारिस रिकोड हुए, जो की सामने से 121 परसेंट जादा है, यानि दो गुना से ज्यादा पारिस अगस्त के महिने में पूरे राजस्तान में रिपोर्ट हुई है जिला बार देखें तो एक भी ऐसा जिला नहीं है जहां सामन्य से नीचे बारिस हुई हूँ दक्षणी राजस्तान के जिलों में सामन्य बारिस है जबकि बाक्ति अधिकांस जिलों में अब बस्रें पाल दो कि दो